चन्रपूर के पास दो लोगों की मौत हो गई जिनको एक वैदू ने शराब छोड़नी की दवा दी थी दोनों भी शराबी थे जो खबर आई हुई है उसके मुताबिक वो कहीं वैदू के पास में चले गए और वहां उनने शराब छोड़नी की दवा लिया और दवाई लेने के बाद में उनकी मृत्य हो गई वैसी खबर है पता नहीं वो वैदू कौन था उसने क्या दवाई दी थी जुनको अलकोल एडिक्शन था शराब की लट थी उनकी फिजिकल कंडिशन कैसी थी यह सब जानना होगा दवाई जो है वो काम किया है मतलब शराब छोड़ने के ल मनोविकार, शेक्षरोग, सम्मोहन तथा प्यसन नम्मुक्तितन्यों महाराश्ण में बिछले 41 साल से अकोला में प्रेट्टिस कर रहा हूँ शराब छोड़ने के लिए दवाई देते हैं कुछ दवाई ऐसी कि शराब पिने की इच्छा होती नहीं कुछ दवाई ऐसी है कि शराब पिने के बाद में जो मजह आता है वो मजह आता नहीं और कुछ दवाई ऐसी है कि एदि वो दवाई के ऊपर शराब पिया तो रियाक् बढ़त ठीक नहीं बोट भी एक है शराब बहुत एडिक्ट है तो ऐसे लोगों को यह यह दा इसली फिराम जो दवाई है वह हम देंगे तो definitely ऊदिए बागे फिजिकल इठीक है कोई प्रॉब्लम नहीं है तो बाकि शुगर है क्या ब्लेड प्रेशर है क्या उसकी रिपोर्ट लाओ और फिर वह इसाफ से उसको दवाई देना उचित होता है जब शराब छोड़ता है आदमी तो ऐसा नहीं कि उसको आया तो दवाई दे दिया उसको शराब छोड़ने के बाद में आते विड्रॉल कुर्षा अंको भ appreciative करते हैं कि गारिड्र ब्री फीक्रणisty कोषपितल लाइस करते उनको यह सभी जो तक्लीव हो रही है उसकी दवाई दीते हैं और प्लिद्ध में मोजय के बाद में नहीं हो जाता है तो बाद में फिर श march авष यह लुसीच्बरॉंत वह गतता कि दवा है क तो पिने का मज़े आता नहीं है तो यह सभी दवाई हैं आप हमें ओनलाइन ओफलाइन कंसिल्डेशन कर सकते हैं और यह शराब की लत्का इलाज कर सकते हैं आपको अच्छा लगाज लोगों को शेर करो लाइक करो सब्सक्राइब करो तैंक यू बरी मच